अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे और जहाँ भी होंगे मज़े से रह रहे होंगे। रमज़ान में अफ्तार पार्टीज़ के लिए और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इतने मज़ेदार bread rolls जो ना सिर्फ एक पाव chicken से चालीस से पैंतालीस तैयार हो जाते हैं, बल्कि आप इन्हें बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं अप टू टू मंथ्स के लिए। तो आज हम बनाएंगे chicken bread roll, जिसके लिए ना ही हमें ब्रेड में फिलिंग भरना पड़ेगी और ना ही हमें ब्रेड को बेलना पड़ेगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले। सबसे पहले हम एक पैन में एक पाव के करीब chicken ऐड करेंगे और इसमें तकरीबन डेढ़ गिलास के करीब हम पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमने chicken को बॉयल करना है। तो इसके लिए जो है हमने थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करना है। थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे और chicken को जो है बॉयल आने तक वेट करेंगे। chicken को बॉयल आना स्टार्ट हो चुका है तो हमने इसके ऊपर वाली मैल कुचैल वाली झाग जो है हमने इसको रिमूव कर लेना है, क्योंकि हमें इसकी क्लियर वाली यखनी चाहिए। तो इसकी मैल कुचैल रिमूव करके हमने chicken को कवर करके दोबारा से बॉयल होने के लिए छोड़ देना है। सो, यहाँ पर हमारी क्लियर वाली यखनी भी बन चुकी है और हमारा chicken भी गल चुका है। इस यखनी को हम एक प्याली में निकाल के रख देंगे और chicken को हम श्रेड कर लेंगे। अभी हम दोबारा एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें तकरीबन दो टेबलस्पून के करीब कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और इसमें एक मीडियम साइज़ प्याज बारीक कट किया हुआ हम ऐड करेंगे और इसको हमने हल्का सा रोस्ट करना है, हमने इसको गलाना बिल्कुल भी नहीं है। इस स्टेप पर अभी हम वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। एक प्याली शिमला मिर्च बारीक कट की हुई ऐड करेंगे और एक प्याली हम इसमें बारीक कट की कैरेट्स ऐड करेंगे। यहाँ पर आप लोग अपनी मनपसंद की वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं। सो इनको भी हमने हल्का सा रोस्ट करना है, गलाना बिल्कुल भी नहीं है। अभी हम थोड़े से स्पाइसेस भी ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे, एक टेबलस्पून हम कूटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, एक टेबलस्पून सफ़ेद ज़ीरा कूटा हुआ हम इसमें ऐड करेंगे और आधा टेबलस्पून जो है हम इसमें काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसको भी जस्ट हमने हल्का सा रोस्ट करना है, कुक बिल्कुल भी नहीं करना क्योंकि हमने बाद में इनको फ्राई करना है। तो इसके बाद जो है अभी लास्ट में एक और फाइनल चीज़ जो है वो है जी थोड़ा सा सोया सॉस, तकरीबन एक से डेढ़ टेबलस्पून के करीब हम सोया सॉस ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। सो, यहाँ पर हमने जो chicken का सूप निकाल के रखा हुआ था उसमें हम दो टेबलस्पून के करीब कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे और इसको जो है मिक्स करके एक अच्छा सा जो है इसका बैटर रेडी कर लेंगे, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो इसको जो है हमने जल्दी जल्दी से जो है इस वेजिटेबल्स के अंदर ऐड कर देना है और इसको जल्दी जल्दी से चम्मच की हेल्प से हिला लेना है। जैसा कि हम फ्लेम पे अंडे को पकाते हैं उतनी ही फ्लेम पे हमने इसको कुक करना है। जैसे ही हम इसको इसके अंदर ऐड करेंगे ये जल्दी जल्दी से ये थिक सा होने लग जाएगा। तो चम्मच को जो है हमने जल्दी जल्दी से हिलाते रहना है, रोकना बिल्कुल भी नहीं है।
तो बस एक से आध मिनट के लिए हमने इसका कच्चापन दूर करना है और बस जो है इसका काम ख़त्म हो चुका है। तो इसको जो है अभी रेडी हो चुका है, इसको हम एक पैन में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। वेजिटेबल्स अच्छे से ठंडी हो चुकी हैं तो अभी हम इसमें श्रेड किया हुआ chicken ऐड कर देंगे। दो से तीन अदद हरी मिर्च बारीक कट की हुई ऐड करेंगे और एक प्याली के करीब हम इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसके साथ साथ तीन अदद ब्रेड के स्लाइसेस जो हमने पहले से चॉप करके रखे हुए थे वो हम इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे तीन से चार अदद ठंडे बॉयल किए हुए आलू जो कि मैंने पहले से बॉयल करके रख दिए थे। इनको भी हमने इसमें कद्दूकश करके डाल देना है और इनको जो है अच्छे से मिक्स कर लेना है। आलू की मिकदार आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सो यहाँ पर हमारा बैटर जो है वो रेडी हो चुका है और आप लोगों ने इस स्टेप पर नमक भी चेक कर लेना है। अगर आप लोगों को कम लगे तो आप और भी ऐड कर सकते हैं। तो इस स्टेप पर जो है हमने हाथों को जो है हल्का सा ग्रीस कर लेना है और इस तरह जो है हमने सारे bread rolls जो हैं वो रेडी कर लेने हैं। सो, यहाँ पर हमारे सारे bread roll जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। तो अभी हमने इनकी कोटिंग रेडी करनी है। तो इसके लिए हमने दो टेबल स्पून के करीब एक प्याली में मैदा ऐड कर देना है। उसमें आधा टेबल स्पून के करीब नमक और थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके एक इसका मिक्सचर रेडी कर लेंगे। मेरे पास थोड़े से ये ऑरेंज कलर वाले ब्रेड क्रम्स हैं तो हमने एक हाथ की हेल्प से जो है हमने एक रोल उठाना है, उसको हमने बैटर के अंदर डिप करना है और उसको जो है दूसरे हाथ से हमने इसकी कोटिंग करनी है। आप लोगों ने जो हाथ बैटर में ऐड किया हुआ, डाला हुआ हो, आप लोगों ने ब्रेड क्रम्स में ऐड नहीं करना। इसी तरह जो है हमने सारे bread rolls को जो है कोटिंग कर लेनी है। अगर आप इसको ज़्यादा क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो आप इसकी डबल कोटिंग भी कर सकते हैं। तो मैं भी अगर मेरे पास ज़्यादा ब्रेड क्रम्स बच गए तो मैं इनकी सबकी जो है डबल कोटिंग कर दूँगी। इस तरह जो है ये और भी मज़े के बनते हैं। इसी तरह हम सारे bread rolls को जो है कोटिंग करके रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमने सारे bread rolls की जो है कोटिंग कर ली है। कुछ को जो है हम फ्रीज़ कर लेंगे दो से तीन माह के लिए और हम रमज़ान मुबारक में भी इसको बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो कुछ को जो है अभी मैं आप लोगों को फ्राई करके भी दिखाती हूँ कि ये फ़ाइनल जो है किस तरह के लगते हैं।
इनकी मज़े की बात यह है कि इनके अंदर ऑयल एब्जॉर्ब भी नहीं होता, ये ऊपर ऊपर से जो है बहुत ही मज़े के क्रिस्पी बन जाते हैं और इसको ऑल टाइम आप इसको बना के यूज़ कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े के यमी से जो है हमारे bread roll जो है वो गोल्डन कलर होने पर रेडी हो चुके हैं और आप भी इसको इसी तरह के कलर आने पर निकाल लीजिएगा। इस कलर में जो है ये बहुत ही मज़े के लगते हैं। सो यहाँ पर हमने इनको सर्व करना है जी टमाटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ या फिर चिली गार्लिक सॉस के साथ। तो आप अपनी मनपसंद की किसी भी सॉस के साथ इसको बना के एंजॉय कर सकते हैं। सो आप इस रमज़ान मुबारक में इसको एंजॉय करें और मुझे दुआ में याद रखें। तो मिलते हैं नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।